मुत्रम जगतगुरु शंकराजारजी से गुजारिश है कि वो अपने तर्सुराथ पेश करें इस महान काईक्रम के आयोजगन आगंतुक अतिथिगन एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब कृपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का अवसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगत गुरू संकराचार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाट सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्द, मुसल्मान को बेदर्द, तल्वार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीप काई बताता है कि नहीं है अबादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई لا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ भलाया बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कल में कोई पढ़कर के हिंदू अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धरमात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्भू किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दें की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के दौरा बताया गया सिधानत है इसलाम किसी व्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिद्धान पर नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुन्या में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा शास्त्रों को हिंदू धर्मकरंतों को पढ़ा उसके बाद में मुसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मुसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोत किया गया ये अंडा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संक्रा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाँच बार इबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी इद बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धानतों का बिरोध करना पहला अधर्म है कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुचा हूएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का अतात पर जिस सर्फ एक है कि मैंने यह अन्भाव किया है कि यह एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग पूचते हैं कि आप मसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मसल्मानों से पूचो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का क्या हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मिसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके वजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने ही नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिश्यों मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद सहाब ने इस पैगाम को दिया तो हम बेदभाव क्यों करें यहां पर भारत का मुसल्मान एक बात बिलकुल मैं असपस्ट बता रहा हूं आप से अगर भारत का मुसल्मान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसल्मानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदूओं को जो सच्चे सनातन धर्मी हैं उनको मुसलमानों से प्रेम चाहिए उनको मुसलमानों से भेद नहीं चाहिए अगर कोई अच्छा हिंदू है सच्छा हिंदू अपने हो कहता है तो पहले तो सनातन धर्म को मानता हो अगर हिंदू की परिभाशा सनातन धर्म से हट करके कोई परिभाशा है तो ऐसे हिंदू धर्म को मैं तिलांजली देता हूँ हिंदु धर्म कुछ है नहीं है पिर हिंदु धर्म वही है जो बेद को माने पुरान को माने और सनातन को माने सनातन धर्म धर्म है और उस धर्म को न मान के अपनी एक नई प्योस्था चलाना शुरू कर दे इसका मतलब यह है और नाम भगवान का ले एक बात और बता देता हूँ भगवान कोई आदमी की तरह नहीं है कि रोज रोज नियम बदलेगा रोज रोज नियम बदलना आदमियों का काम है हमारे पूर पुर्धान मंतरी साथ मुझे दुख होता है कभी कभी है जब कि लोग ये न समझ बैठे कि मैं उनका विरोधी हूँ विरोधी नहीं हूँ लेकिन उनको खुद सनातर धर्म की परिभाशा नहीं आती है विदेश में जाकर के हिद्धु धर्म की गलत परिभाशा कर दिये और हमको सबको ये दुख हुआ कि किस स्कूल में जाके पढ़े है धर्म के बारे में बिना पढ़े हुए धर्म के बारे में बोलना गलत है पहले धर्म को जान लेना चाहिए फिर धर्म के बारे में बोलोगे तो प्रेम पहलेगा शांती पहलेगी इंसानियत सारे चारो तरब चारो दिशाओं में इंसानियत का प्रकार्श होगा और मैं तो कहता हूँ कि अगर संक्राचार जी लोग सब मिलकर के इस बिचार में इस्थित हो जाएं कि सनातन धर्म वो धर्म है जो इसलाम से अलग नहीं इसलाम वो धर्म है जो सनातन से अलग नहीं और जो भेद पैदा होता है यह राजनीती में होता है साम दाम दंड भेद यह राजनीती में है धर्म में नहीं है धर्म में है एको ब्रम दुतियो नास्ति एक मिव दुतियम ब्रम ला इल्लाह इल्लाह यह धर्म कहता है यह धर्म क एक है और परमातमा बार बार नियम नहीं बदलता कि धर्ती पर इनसान बदलते जा रहे है तो परमातमा अपना नियम बदलता चला जा रहा है यह ऐ़क बात याद रखीएगा जब सagan शुरुआत होई होगी जब तक ये दुनिया रहेगी इश्वर का सिध्धान्त एक था एक है एक ही रहेगा मानने वाले आपस में भेद पैदा करें तो इसमें उसका कोई दोख्ष नहीं है दोस्त उन लोगों का है जो लोग भेद पैदा करके परतिष्ठा पाँचा आएते हैं खास करके इतना जान लिए धर्म भेद को मिटाता है और राजनीती भेद को बढ़ाती है राजनीती का अस्तर केवल राष्ट की बिवस्था तक है और धर्म पूरे विश्व के लिए है राजनीती से केवल आप देश का हिद कर सकते हैं लेकिन अगर विश्व का हिद करना चाहते हैं तो धर्म क कुरान में असपश्ट रूप से अच्छी तरह से समझाया गया है, बताया गया है, हमें हिंदी की कुरान भी प्राप्त है, अज अंगरे जी की भी मिल गई है, और हम तो चाहिते हैं, कुरान शरीफ, सारी दुनिया में अगर इस गरंत को पहुँचाया जाए, और पहुँचा रहता हो, जिस भी भाशा को, कोशिश कीजिए, कि आप इस कुरान जैसे पवित गरंत को, उसको उसकी भासा में पहुचाये, और मेरी स्वह में सारी दुनिया में एक कुरान पहुचेगा, तो सारी दुनिया में, सारी दुनिया में शांती होगी, सारी दुनिया में अमन आईए आप लोग भी संकोच छोड़िये हम जानते हैं कभी कभी संकोच में कभी कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिलने ही पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खरे हैं आए हैं हम आपको गले क्यां से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गलाबी मिलाएंगे जरुरत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और शिर कटाने के जोड़ पड़ जाए तक इस्लाम किया के लिए संकराचाचार जाबता साथ देगा क्योंकि संक्राचार जानते है इसलाम दोखा नहीं है संक्राचार जानते है इसलाम बर्बादी का रास्ता नहीं है संक्रा चाज को पता है कि जो बेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं छूटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने हो कहते हैं वो भी जान लें कि वो परमात्मा के बनाएं हैं तो मुसल्मानों से भाव करना बंद कर दें और हमारी तरह सबसे प्रेम करें दाक्टर लकनारसा देखिए मैं अपरचित्था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्वाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूंगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सब को ऐसे ही सुन्दर दिब बड़ी सभाओं में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम करपा बनाए रखें और हम उनके साथ रहेंगे जहां भी जो थोगी सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी याद करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सभाओं में आते रहेंगे ओम शान्ती ही शान्ती ही शान्ती शुक्रिया और अल्ला शंकर अचारिय जी को इदायत फर्माए